हाय दोस्तों, मैं सुष्मिता त्रिपाठी स्वागत करती हूँ आप सभी का banking wallah ऑफिशियल YouTube Channel पर। अगर आप मुझे सुन सकते हो, देख सकते हो तो फटाफट एक एक कप कॉफ़ी भेजो और बता दो। Okay, good morning, good morning. कुछ लोगों ने ऑलरेडी मेरे लिए कॉफ़ी भेज दी है, तो थैंकफुल फॉर you people. ठीक है, बहुत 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 शुक्रिया मेरे लिए कॉफ़ी भेजने को। जो लोग बाकी अभी तक नहीं भेजे हो ना, वो लोग भी फटाफट एक बार ज़रा एक एक कप कॉफ़ी भेज दो। <clears throat> किसी को कोई दिक्कत, दुख, परेशानी? चलो लाइव हो गया ये। और सबसे बड़ी बात है कि आज काफ़ी टाइम से लाइव हुआ है, इजंट it? बहुत टाइम से मैं आ गई हूँ लाइव। ओके, तो मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं Tanwar. Tanwar you also send me donuts and fries, thank you. Vanshika Narayan, Aman, हाँ भाई चलो शुरू करते हैं हम अपनी क्लास को। देखते हैं आज हमें क्या क्या देखना है। एक एक करके एक एक चीज़ों पे हम बढ़ते चलेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि आ, हमारे जो कल के सॉरी कल के आंसर किसने किसने किए हैं। बहुत सारे और भी बच्चे थे जिन्होंने किया था। पहला और आखिरी अगर हम बातें कर लेते हैं तो पहला कमेंट मुझे सरबर्त दास और नारायण की तरफ से मिला था। लास्ट कमेंट मुझे पारस और स्ट्रेंजर की तरफ से मिला था। मीनवाइल और भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने आंसर किया था। ठीक है, तो ऐसा नहीं है एक दो ने किया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आंसर किया था। एंड गुड मॉर्निंग, नींद आ रही है नंदिनी को। ओके, तो जिसने भी किया था भाई शुक्रिया, और जो लोग नहीं किए थे मैं फिर से यही कहूँगी, एक बार ही सोचो कि आप लोग कमेंट्स क्यों नहीं करते हो, because comment करना मैं जैसा आपको बताती हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी लोग कमेंट ज़रूर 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 किया करो। ओके, मैं एक बार ही बता देती हूँ किसने किसने कल के सेशन में आंसर किया है। एक्चुअली काफ़ी लोगों ने किया था। अमन ने अभी जस्ट ग्यारह मिनट पहले भी किया है, great Aman. Okay, then Shiv Pujan, Tanwar, stranger, Paras, Sasmita, Bhavna, Swati, then Ayushi Shekhar, Shiv Pujan again, Deepak banker, Shashwati Samal, Mohit, Vanshika, काफ़ी लोगों ने आंसर किया था कल के सेशन में। लेकिन वही बात है ना, सबका नहीं आता है नंबर, uh, पहले और लास्ट का आता है, बीच बीच में से मैं कुछ और लोगों के भी नाम दिखाया करूंगी। शिवम तुम क्यों नहीं आंसर करते हो? मोटिवेट हो लिया जाए। क्या लिखा हुआ है? Never let the fear of striking out stop you from playing the game. ठीक है, देखो गेम खेल रहे हो तो आउट होना लगा रहेगा, हो सकता है आप आउट हो जाओ, हो सकता है आप लास्ट तक जीत जाओ, लेकिन आउट होने के डर से कोई गेम तो ऐसा नहीं है ना कि हम नहीं खेलेंगे। अब विराट कोहली का एक टाइम पे पुअर परफॉर्मेंस चल रहा था, तो इसका मतलब ये नहीं ना था कि उन्होंने खेलना छोड़ दिया, उन्होंने उस डिफिकल्ट टाइम को ओवरकम किया और अभी आप देखो अभी वापस से गोट, किंग कोहली सब चल रहा है। ठीक है, तो ये किंग कोहली वापस, वो इतने बड़े ऑलरेडी प्लेयर है, उनको ये मेंटेन करने की जरूरत नहीं थी क्योंकि उन्होंने तो बहुत बारी प्रूव कर रखा था। बीच में उनकी परफॉर्मेंस डाउन हो गई थी, अच्छा प्रदर्शन प्रदर्शन नहीं कर पा रहे थे, आउट हो जा रहे थे, तो वो आउट होने के डर से खेल नहीं छोड़ दिए, उन्होंने फिर भी कंटिन्यू किया। और अब देखो वापस वो अपनी फॉर्म में, आज फिर से उनकी फैन फॉलोइंग हमेशा से थी, आज फिर से लोग उनकी उतनी ही तारीफें कर रहे हैं, मीम्स बनाना बंद कर चुके हैं, उन्हें वापस से एक मिसाल दिया जा रहा है। ठीक है, तो अगर वो उस डर से छोड़ देते ना उस टाइम पर, शायद आज यहाँ पर वापस ना होते और उसी डर से छोड़ करके वो कहीं रहते।
उनको लास्ट में जो आपकी लास्ट परफॉर्मेंस होती है ना, वो हमेशा ज़्यादा मैटर करती है, तो वो ज़्यादा देखा जाता है। लेकिन हम लोग इस डर से कभी आगे खेलना नहीं छोड़ेंगे जब तक हम अपने गोल को नहीं अचीव करते हैं, जब तक हम लोग वो नहीं कर लेते हैं जो हम, जिसके लिए हम बने हैं या जो हमारे जानने में हम डिजर्व करते हैं, तब तक हमें रुकना ही नहीं है। तो अगर हम ये सोच के रुक जा रहे हैं कि आउट हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे, नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग सब कर सकते हैं, बट लगे रहना है, ठीक है। फिर से मैं कहूँगी इन सब के लिए सिर्फ एक चीज़ की नीड होती है, वो होती है आपकी will power, जो मैं हमेशा कहती हूँ, ठीक है। अगर वो स्ट्रॉन्ग कर लोगे तो सब कुछ कर लोगे, वो नहीं कर पाओगे, दुनिया की बातों में आओगे तो कुछ नहीं कर पाओगे। वही कर सकोगे जो दुनिया तुम्हें डिफाइन की है, क्योंकि दुनिया ने तो तुम्हारी एक डेफिनेशन बना रखी होगी ना, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, वो वैसे हैं, वो ऐसे हैं। अब जैसे मैं बताऊं, कितना भी किसी के लिए कर लो, वो हमेशा तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ नुक्स निकाल कर बताएगा, ये ऐसा है, वो वैसा है, ये बहुत अच्छा नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन उसके हिसाब से तुम अपने आप को डिफाइन नहीं करोगे, तुम्हारी डेफिनेशन तुम जानते हो और तुम वही ला कर रखोगे जो तुम्हें पता है। एटलीस्ट सेल्फ सेटिस्फैक्शन तो होगा, इजंट it? चलो, यही वीडियो बैंकिंग अवेयरनेस दिख रहा टेन ए एम। अच्छा, ये सब बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है। एक सेकेंड रुकना बच्चों। हाँ, गुड मॉर्निंग। सब आपके ही साथ होता है? हाँ, सब मेरे ही साथ होता है। I am special one. एक सेकेंड देना बच्चों।
चलो भाई हम लोग शुरू करते हैं अपनी क्लास को। I don't know क्या एग्जैक्टली प्रॉब्लम है, ठीक है, तो मैंने भी अभी नोटिस करा ये वीडियो। अब इससे क्या होता है, बच्चा डिवाइड हो रहा है। आज मैं टाइम से आ गई थी पर ये प्रॉब्लम कुछ ना कुछ होता ही रहेगा। चलो भाई देख लेते हैं, हम लोग क्वेश्चंस को देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है किस कंट्री को अभी अभी leadership in family planning award दिया गया था कंट्री कैटेगरी में at international conference on family planning held in Pattaya city Thailand. ठीक है, तो ये किसको दिया गया था इनमें से? ये दिया गया था आप लोगों के इंडिया को। ठीक है, ये भी याद रखिएगा कि ये जो कॉन्फ्रेंस हुआ था ये कहाँ पर हुआ था, ये हुआ था थाईलैंड में। ओके, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था याद रखे रहने वाला। और मैंने आप लोगों को बताया था कि इंडिया के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होता है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है परिवार विकास प्रोग्राम। ठीक है, इसका नाम है परिवार विकास प्रोग्राम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है women's entrepreneurship day is observed on when every year. Options देखिएगा, November 17, 18, 19, 20 या 21। ठीक है, तो अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप डे को हर साल कब मनाया जाता है? ये हम लोगों ने कल पढ़ लिया था, ये हर साल मनाया जाता है November 19 को। Okay, next again, as per the RBI's handbook of stats on Indian states, state government's fiscal deficit widened absolute terms by a massive of how much percent to 9.3 trillion? ये था आपका 78%। ठीक है, तो आरबीआई की एक वो आई थी आपकी, ठीक है, हाँ, सॉरी, आरबीआई की आप लोगों की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया था कि जो भारत सरकार है इनका जो फिस्कल डिफिसिट है ये बढ़ करके कितना हो गया था, 78% तक बढ़ गया था। ठीक है, नेक्स्ट अगेन देखो, Who has become the first Indian female table tennis player to win a medal at ITTF ATTU Asian Cup tournament at Huamak Indoor Stadium in Bangkok, Thailand? तो ये किसने जीता? ये मनिका बत्रा जी ने जीता था। कल हम लोगों ने इसके बारे में बातें करी थी। अब एक बात बताइएगा, पहली बार आईटीटीएफ की कमेटी में शामिल किया जाने वाले कौन से भारतीय प्लेयर हैं? इनका नाम है शरद कमल। क्या नाम है? शरद। ठीक है, चलो अगला देखो, Who has been honored with the Gandhi Mandela Award 2022? तो ये जो गांधी मंडेला अवार्ड है इस साल का किसको दिया गया है? ये दिया गया है फोर्टीन्थ दलाई लामा जी को। ये ध्यान रखे रहना है। गांधी मंडेला अवार्ड कब से शुरू किया गया? इसकी शुरुआत हुई है 2019, जब गांधी जी की 150th बर्थ एनिवर्सरी थी। ठीक है।
Who has inaugurated Kashi Tamil Sangamam, a month long program being organized in Varanasi, Uttar Pradesh? तो इसका इनॉग्रेशन किसने किया है? इसका इनॉग्रेशन किया था नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। और ये कहाँ पर हो रहा है दोस्तों? ये हो रहा है आप लोगों का वाराणसी उत्तर प्रदेश में। इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट भी। नेक्स्ट देखो, World Toilet Day is observed on when every year. तो वर्ल्ड टॉयलेट डे को हम लोग हर साल कब मनाया करते हैं? नाइनटीन्थ ऑफ November, ठीक है। कौन सा स्पेशल प्रोग्राम है अपने देश में जिसके थ्रू हम लोग टॉयलेट्स या हाइजीन मेंटेन कर रहे हैं? ये होता है आप लोगों का स्वच्छ भारत मिशन, ठीक है। Who gave away the Swachh Vidyalaya Puraskar 2021-22 the National Award School Delhi? ये किसने दिया है बताइएगा? किन्होंने अभी अभी नेशनल सॉरी स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार दिया है? फटाफट आंसर्स करो। मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी, वाह मोदी जी वाह। अब देखो, recently the National Education Society for Tribal Student and who have signed MOU to conduct training and capacity building program for teachers and students of Eklavya Model Residential School. तो ये किसने किसने किया था? वन मिलियन वन बिलियन और NESTC ने, टी एस ने मिलकर के इसे किया था, ठीक है। Where was third No Money for Terror Ministerial Conference on Counter Terrorism Financing held? तो ये अभी थर्ड हुआ, ये कहाँ हुआ है? न्यू दिल्ली, ठीक है। सबसे पहली बार आप लोगों का हुआ था फ्रांस में, फिर हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, अभी थर्ड जो हुआ ये आप लोगों का न्यू दिल्ली के अंदर हुआ है, ये ध्यान रखे रहो, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। ओके चलो, और एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है जो ऑलरेडी टेरर फंडिंग को कॉम्बैट करने के लिए काम करती है, ये होती है आपकी FATF, यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है। चलो इतनी बातें सभी को क्लियर है। अब ये बड़ी मुसीबत हो गई यार, <clears throat> हो क्या रहा है ना, कुछ बच्चे उधर हैं, कुछ बच्चे इधर हैं, कुछ उस वाले वीडियो पे चल रहे हैं बैंकिंग अवेयरनेस वाले पे, और कुछ बच्चा इधर आ गया है। भाई देखो, आप लोग जो भी बैंकिंग अवेयरनेस वाली वीडियो पे हो, Current Affairs की वीडियो पर आ जाओ, ठीक है। मैं आप लोगों को फिर से एक बार बताती हूँ, क्योंकि ये वीडियो दो दो जगह लाइव हो गई है और दोनों जगह मतलब वो आपकी दस बजे का एक अलग सेशन था, this is another session. तो ये आप लोग जो अभी आठ बजे Current Affairs होती है ना, उसमें आ जाओ सभी लोग। चैनल पे जाके उस पर्टिकुलर वीडियो पे क्लिक करोगे तेईस नवंबर की, तो आपको मैं मिल जाऊंगी, वहां पर सब आ जाओ, ठीक है। हाँ स्टूडेंट्स दोनों देख रहे हैं, वही प्रॉब्लम है, कोई समझेगा भी तो नहीं जल्दी। चलो भाई ठीक है, कोई दिक्कत दुख परेशानी नहीं है, क्या कर भी सकते।
आज की हेडलाइंस देखो क्या क्या है। इंडिया जो है ये council chair of global partnership AI की अध्यक्षता ले लिया है फिलहाल में। प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता इनको इलेक्ट किया गया member of international committee for weight and measures के लिए। Popular drinks brand Rasna's founder Areez Khambatta dies at 85। Novak Djokovic wins sixth ATP finals title, matches Roger Federer's record. Number of beneficiaries under PM Kisan cross 10 crore, सरकार ने ऐसा बताया है। COP 27 में स्टैब्लिश किया गया लॉस एंड डैमेजेस फंड, जिसकी बहुत समय से चर्चा थी, पर अब शायद जाकर के इसमें कुछ हो सके, कुछ नया काम किया जा सके। आरबीआई ने अलाउ किया एचडीएफसी और कनारा बैंकों की वो एक स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट खोल सके। इंडिया ईयू ने मिल करके एक पैक्ट साइन किया है क्लाइमेट और क्वांटम टेक पे। कतर ने विश्व का सबसे लंबा गैस सप्लाई या सबसे लंबे समय तक का गैस सप्लाई डील किया है चाइना के साथ में, ठीक है। तो भाई देखो बड़ी खतरनाक बात है, खतर खतरनाक, ओके। देखो कतर नहीं होता है, खतर होता है। मेरी एक फ्रेंड थी वो मुझे बताई थी ma'am it's not Qatar it's Khatar, okay. तो that's why I know it is Khatar not Qatar. चलो ठीक है, बढ़ा जाए हम लोग और देखा जाए सबसे पहली खबर। सबसे पहली खबर में आप लोग देख सकते हो भारत ने अभी अभी जो है अध्यक्षता कर आ, ली है council chair of global partnership on AI, ठीक है, GPAI global partnership on AI. Harry you are back, thank God you are back. ISYS बनो दोस्तों, सही बात है, आईएसवाईएस बनो, ऐसे कैसे चलेगा। आ, चलो दोस्तों देखो तो जीपीएआई क्या है और क्यों मतलब इस आ, इतना ये हाइप पे क्यों है, क्या किया जा रहा है, कैसे हो रहा है, सब धीरे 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 बातें हम लोग यहाँ पर समझते चलते हैं, ओके। देखो एआई आप लोगों को सभी को पता होगा कि एआई आजकल के समय में बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तमाम चीज़ें हैं जो कि एआई से की जा सकती हैं, आराम से हो सकती हैं इसका यूज़ करके। मैन पावर की कमी भी नहीं होने देगा, एआई है तो, मशीन लर्निंग है तो। तो अब बहुत समय आगे बढ़ चुका है, बहुत सारी चीज़ें हाइप हो चुकी है मार्केट में। एआई हो गया, मशीन लर्निंग हो गया, वर्चुअल रियलिटी हो गया, ये मतलब कह सकते हो अपकमिंग जनरेशन के लिए सब कुछ यही है। तो अभी क्या हुआ है ना, एक आप लोगों के वहां पर ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई होता है, इसकी अध्यक्षता भारत कर रहा है। हम लोग धीरे धीरे करके इसके सारे पॉइंट्स को देखेंगे, पहले ये देख लेते हैं जो लिखा हुआ है। भारत ने अध्यक्षता ग्रहण करी है ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की। ये एक इंटरनेशनल इनिशिएटिव है जिससे कि सपोर्ट किया जाएगा रिस्पॉन्सिबल और ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट, जो भी यूजेस होंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के। अब हमारे वहां पर जो minister of state for MeitY हैं, ठीक है, और skill development entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar ji, इन्होंने रिप्रेजेंट किया है भारत को वर्चुअली जीपीएआई मीटिंग में जो कि टोक्यो में हुआ था, for symbolic take over from France which is the outgoing council chair.
एआई जो है कहा जा रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ सभी लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। ऐसा बताया जा रहा है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये 967 बिलियन डॉलर इंडियन इकोनॉमी में ऐड करेगा 2035 तक, और 450 से 500 बिलियन डॉलर इंडिया की जीडीपी में कंट्रीब्यूट करेगा ये 2025 तक। जिससे आप लोग कह सकते हो कि हमारी जो कंट्री का एक एम है ना, 5 ट्रिलियन डॉलर जीडीपी टारगेट जो है हमारा, कहीं ना कहीं 10% में अकेला जिम्मेदार एआई होगा इस सब के लिए, ठीक है, अगर ऐसा हो गया तो। अब देखो <clears throat> बिल्कुल ले सकते हैं, हिंदी वाले भी बैंक पीओ जॉब ले सकते हैं। देखो जीपीएआई जो है ये कॉन्ग्रीगेशन है 25 मेंबर कंट्रीज का, जिसमें यूएस यूके सब है। 2020 में इंडिया ने इसे ज्वाइन किया था। पहली बार एक इनिशिएटिव ऐसा लाया गया है ताकि जो भी चैलेंजेस है एआई को लेके उसको क्या किया जा सके, उसको काउंटर किया जा सके। अब चलो देखते हैं हम लोग बेसिकली ये खबर क्या है, और मैं ज़रा एक स्लाइड ऐड कर लेती हूँ, ठीक है। ये बहुत अच्छी सुविधा है ना कि मैं यहाँ पे स्लाइड ऐड कर पा रही हूँ। पहले तुम लोग बोलते थे मैडम स्लाइड ऐड कर लो, और मैं स्लाइड नहीं ऐड कर पाती थी, पर अब देखो समय बदल गया है दोस्तों, अब मैं स्लाइड ऐड कर सकती हूँ। <clears throat> तो अब हम बात कर लेते हैं, अगर <coughs> सॉरी सॉरी सो सॉरी। देखो बेसिकली क्या है, इंडिया जो है, इंडिया अब अध्यक्षता करेगा। इंडिया क्या करेगा, अब अध्यक्षता करेगा, और ये ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की अध्यक्षता करेगा, ठीक है। ये खबर हमने अभी भी पढ़ी। ओके, अब आपको यहाँ पे याद कर रखना चाहिए कि एग्जैक्टली ये जो ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई है ये है क्या, जिसका इतना हाइप बन रहा है, जिसके बारे में हम तब से पढ़ रहे हैं कि भारत इसकी क्या करेगा, अध्यक्षता बने करेगा। तो देखो ग्लोबल पार्टनरशिप आप लोग कह सकते हो, ये बेसिकली इसको लॉन्च किया गया था 15 जून 2020 को, ठीक है। इसकी जो लॉन्चिंग की गई थी ये की थी 15 जून 2020 को लॉन्चिंग करी गई थी। और कह सकते हो आप लोग कि तमाम मतलब स्टेक होल्डर्स हैं जो कि इसको सपोर्ट करते हैं, इसको डेवलप किया गया था ड्यूरिंग जी सेवन अलायंस। तो जो आप लोगों का जी सेवन अलायंस है, इन्होंने मिल करके इसकी डेवलपमेंट करी है टोटल। ओके, इसका मकसद क्या है, एआई की अंदर इंप्रूवमेंट करना। तो आप लोग कह सकते हो कि जो थ्योरी और प्रैक्टिस होते हैं ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, यानी जो हम लोग थ्योरी पार्ट पढ़ते हैं वही उसका प्रैक्टिकल यूज जो होना होता है, इसके बीच में जो एक ब्रिज है इसको खत्म करने के लिए कि जो आप लोग जो थ्योरेटिकल कर रहे हो ना उसे आप लोग एग्जैक्टली रियलिटी में भी कर सको, इसके लिए इसको लाया गया है। तो आप लोग कह सकते हो कि जो भी एक गैप है थ्योरी और प्रैक्टिस का, इस गैप को ब्रिज करने के लिए इस अलायंस को बनाया गया था, क्योंकि एआई अब बहुत ही तेजी से क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, इसलिए ज़रूरी है ऐसा कुछ करना। तो ये जो इनिशिएटिव है, ये ग्लोबल कोऑपरेशन जो है, जितनी भी कंट्रीज है उनका जो ग्लोबल कोऑपरेशन है रिलेटेड टू एआई, वहाँ पे ये वर्क करते हैं कि कैसे हम लोग उसको और बेहतर बना सकते हैं, कैसे उसमें कुछ नए चैलेंजेस को टैकल कर सकते हैं और हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा देखिएगा एक बात, हाँ, इसके अलावा एक और भी बात आप लोग याद रखिएगा कि इसके मेंबर्स कौन हैं। तो जैसा मैंने आपके साथ में डिस्कस करा कि इसके जो मेंबर्स हैं ये फिलहाल में टोटल कितने हैं? 25। फिलहाल में जीपीएआई के अंदर जो मेंबर्स हैं ये आपके 25 है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसमें बहुत सारी कंट्रीज हैं, Australia, Belgium, Brazil, Canada, Germany, G seven को तो ऐसे ही आप लोग इसके अंदर ले लो, ठीक है। और क्या याद रखे रहिएगा कि इनकी समिट्स की हम बात करते हैं तो जो इनका इनॉग्रल एडिशन था ना, जो सबसे पहली बार इनका एडिशन हुआ था, कब लॉन्चिंग हुई है बच्चों? 2020 में। जो इनका इनॉग्रल एडिशन था, यहाँ मैं लिखती हूँ इनॉग्रल यानी कि पहला एडिशन, इनका इनॉग्रल एडिशन हुआ था 2020 में और इसको किया गया था कनाडा के द्वारा, मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था। अगर मान लो बाई चांस आप लोगों से पूछ लेता है कि शहर में हुआ था तो ये मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था, ठीक है। ये आपका मॉन्ट्रियल कनाडा में इसको होस्ट किया गया था। इसके अलावा क्या आप लोग याद रखे रहिएगा कि जो सेकेंड एडिशन था ये आप लोगों का नवंबर 11 2021 में हुआ था। ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखो थर्ड एडिशन की हम बात करें तो इसको टोक्यो में ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। फिर सेकेंड था, फिर थर्ड था, थर्ड आप लोगों का अभी कहाँ हुआ था? टोक्यो के अंदर हुआ था। और इसके अलावा अब आपसे पूछा जा रहा है दो दो शहरों में अलग अलग जगह होता है, इस पे हम लोगों को बहुत ज़्यादा नहीं देखना। फिलहाल में इसकी अध्यक्षता कौन ग्रहण कर रहा है? भारत। भारत इसके अलावा और किसकी अध्यक्षता ग्रहण किया है? जी ट्वेंटी की भी भारत ने अध्यक्षता इस बार ही ग्रहण करी है, ठीक है। तो वो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से निकल के आ जाता है। थर्ड एडिशन को आप लोगों को ऐसे याद रखना होगा, पूछा जा सकता है जैसे मैंने आपसे कहा टोक्यो के अंदर हुआ था, टोक्यो जापान तो एक कॉमन सी चीज़ है जो आप लोगों को याद होगा। अब एक चीज़ देखिएगा आप सभी लोग कि जो पहला दिन था जीपीआई का समिट, ठीक है, तो अभी फिलहाल में जो चेयरमैनशिप कर रहे हैं, देखो ऐसे याद रखे रहो, inaugural edition in Canada, second in France, third in Tokyo, और अब इसको दिया जाएगा भारत को, ठीक है। तो ऐसे आप लोग याद रख सकते हो क्या, सी एफ टी, ठीक है, सी एफ टी आजकल हम लोग ऐसा कई बार देखते होंगे, ठीक है ना। सॉरी पीपल, ओके, एक्चुअली वो जो हो गया था ना उसकी वजह से कॉन्टिन्यूस वो आ रहा है, मैसेज आ रहा है, तो उससे थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो गई थी, extremely sorry for the same, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, मे भी पूछ लिया जाए आप लोगों से कितने मेंबर्स होते हैं, कब इसका इनॉग्रल एडिशन हुआ था, कहाँ हुआ था, ये सब कुछ एआई के लिए किया जा रहा है। अब एक बात जरा आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा कि अपने देश में भी एआई को अगर आप देखो तो एआई को बढ़ावा देने के लिए अपने देश में जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य किया जाता है ये किया जाता है नीति आयोग के द्वारा। शायद आप लोगों को पता होगी कि नीति आयोग के अंदर एक स्पेशल बॉडी है जिसका नाम होता है एम, ठीक है, जिसे आप कहते हो Atal innovation mission. Atal innovation mission में क्या होता है, यही इनका मकसद है कि जो स्कूल्स हो गए, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं या बाकी भी क्षेत्र में क्या किया जाए, एआई को बढ़ावा दिया जाए, ठीक है।
सिर्फ भारत नहीं, जितने भी देश हैं हर एक जगह क्या हो रहा है, हर एक जगह कुछ ना कुछ आप लोग कह सकते हो डेवलपमेंट की जा रही है रिलेटेड टू एआई। जितनी ज़्यादा हो सके उससे रिलेटेड रिसर्च डेवलपमेंट भी की जाती रहती हैं, आरडी होता रहता है कि भाई एआई को बढ़ावा दिया जाए जिससे अपकमिंग जनरेशन में या जो भी देश बाकी आगे से बढ़ रहे हैं उनके साथ हम पेस बनाकर चल सकें और वैसे हम भी बढ़ सकें, ठीक है। अब यहाँ पे एक और भी बात ध्यान देने वाली है कि ये जो एम है ये नीति आयोग के अंडर आता है और एम हमारे देश में ऑलरेडी काफ़ी कुछ किया है। अभी हम लोगों ने वो कॉफ़ी टेबल बुक वाली बात भी करी थी। इसके साथ में एक पॉइंट जो मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगी सभी को ना, कि एम को अभी दो साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया था, इसको टू इयर्स के लिए एक्सटेंड कर दिया, सॉरी वन ईयर के लिए एक्सटेंड कर दिया गया था और इसमें दो हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन भी किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई, इसकी लॉन्चिंग 15 जून 2020 को हुई थी। जी सेवन अलायंस ने मिलकर के इसे फॉर्म किया था, जिसका मकसद होता है ग्लोबल स्तर पर एआई को बढ़ावा देना। इसके साथ में जो है ये बेसिक एम है कि जो एआई को लेके थ्योरेटिकल बातें और जो प्रैक्टिकलिटी है इसके बीच में जो ब्रिज है ना, इसको कैसे गैप करना है, रिसर्च डेवलपमेंट करके ये सभी कंट्रीज जो 25 कंट्रीज इनकी सदस्य हैं वो मिलकर के ये काम पूरा करती हैं। इसका जो इनॉग्रल एडिशन हुआ था ये 2020 में कनाडा में हुआ था, फिर फ्रांस में हुआ था, अभी टोक्यो में हुआ था, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि हाँ भाई इसमें 25 मेंबर्स होते हैं, ग्लोबल कोऑपरेशन के लिए चलता है। तो जैसे सभी देश हैं सभी मिलकर के आपस में कुछ कर रहे हैं, वैसे भारत क्या कर रहा है, भारत में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं एआई डेवलपमेंट के लिए। एक जो बहुत महत्वपूर्ण कार्य है वो नीति आयोग के अंदर जो एम है ये ऑलरेडी कर रहा है उसको बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। इतनी बातें हमने करी। एक छोटी सी बात मैं और आपके साथ ऐड करना चाहूँगी कि एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया था कि जो रिसर्च डेवलपमेंट में खर्च होना चाहिए, ठीक है, जो रिसर्च और डेवलपमेंट में खर्च होना चाहिए for any kind of purpose, वो भारत में अभी बहुत ही कम है, जितना रिक्वायर्ड है उसको बढ़ाना है, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछूंगी, मुझे ऐसा लगता है कि जितने बच्चे थोड़े पुराने हैं वो लोग शायद बता पाएंगे आसानी से कि आर एन डी के अंदर इंडिया कितना स्पेंड करता है, इंडिया जो है ये कितना स्पेंड करता है इन आर एन डी। अगर किसी को याद हो तो प्लीज बताइएगा, ठीक है। चलो हम लोग अपनी अगली खबर पे चलते हैं। तब तक अगली खबर बहुत इंपॉर्टेंट है। खबर ये है प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता, ठीक है, इनका इलेक्शन किया गया है as in member of International Committee for Weight and Measures, ठीक है। अभी तक भारत से सिर्फ और सिर्फ सात लोग ही ऐसे हुए हैं <coughs> जिनका इस कमेटी के अंदर चुनाव किया गया है। फिलहाल में अगर हम लोग देखें तो वेणु अचंता जी का भी इसके अंदर क्या किया गया है, चुनाव किया गया है, ठीक है। 0.7% ऑफ जीडीपी। देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं ma'am no idea, I understand you don't have any idea, but आप लोग एक काम कर सकते हो, इसे सर्च कर सकते हो गूगल पे, नहीं मिलता है तो मुझे बताना, बाकी तो मैं हूँ। बस एक काम किया करो प्रभु सभी लोग, अगले सेशन में मुझे एक बार याद दिला दिया करो कि मैडम ये डिस्कस करना था, तब मैं वो पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर सकूंगी, ठीक है। ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चंस तो हम कर ही सकते हैं, ठीक है। खैर इंडिया फिलहाल में कितना खर्च कर रहा है मैं वो पूछ रही हूँ, ये नहीं पूछ रही हूँ कि कितना खर्च करता है, ये मैंने नहीं पूछा, कितना कर रहा है वो पूछ रही हूँ, ठीक है। खैर चलो इस खबर पे आ जाते हैं जो हम खबर पढ़ रहे हैं। खबर हमने ये पढ़ा है कि point six percent, point six percent, देखो देखो देखते चलो, अब ध्यान दो, बहुत सारी बातें इसमें जानने समझने वाली। <coughs> सबसे पहला तो ये है कि इन अ हिस्टोरिक इलेक्शन, अपने में ये ऐतिहासिक है कि हमारे वहाँ से जो वेणुगोपाल अचंता जी हैं ना, ये डायरेक्टर हैं कहाँ के, C S I R national physics laboratory के। ये क्या है, ये डायरेक्टर हैं। अभी अभी इन्हें जो है इलेक्ट किया गया है एक मेंबर कहाँ का, international committee for weights and measures, ठीक है, international committee for weights and measures. तो आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो लोग ऑलरेडी जानते होंगे कि एसआई यूनिट्स क्या होती हैं, ठीक है। आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो लोग जानते होंगे शायद से कि एसआई यूनिट्स क्या होती हैं, ठीक है। ज़रा एसआई का फुल फॉर्म बताओ तो, what is the full form of SI? सभी लोग बताओ जो भी लोग हो सेशन में। I can see here people, Vanshika, Seema, Aman, Rajput, Harry, Sujeet, Riya, Tanwar. PDF आपको ऐप में मिलेगी, ठीक है। नारायण, सभी लोग बताओ कि इसका मतलब क्या होता है, एसआई का फुल फॉर्म क्या होता है। कोई कुछ बताता ही नहीं है, सब गायब हो जाते हैं। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, यस, बहुत ही आसान था, ठीक है। चलो खैर, तो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं किसकी, international committee for weights and measures. अब क्यों मैं तब से आपसे ये बात कह रही हूँ कि ये अपने में ऐतिहासिक है, ऐसा क्या है कि मैडम इसको ऐतिहासिक बता रही हैं जो आज तक कभी हुआ ही नहीं। नहीं हुआ है, ऐसा नहीं है कि कभी नहीं हुआ है, लेकिन खास बात यहाँ पर यह है ना कि इस पर्टिकुलर कमिटी के अंदर इनका जो सिलेक्शन है, ये ऐसे सातवीं पर्सनालिटी होंगे भारत से जिनका इसके अंदर क्या किया गया है, चुनाव किया गया है, ठीक है। तो देखो अभी हुआ क्या है, अभी फिलहाल में एक कमेटी बैठाई गई थी और उन्होंने बताया कि भारतीय ये हैं जिनको इसके अंदर नामित किया जा रहा है, ठीक है। अब देखो जो प्रोफेसर गोपाल जी हैं, ठीक है, वेणुगोपाल जी हैं, इन्हें डिक्लेयर किया गया है एक इलेक्टेड मेंबर, जो अभी इनकी ट्वेंटी सेवेंथ जनरल कॉन्फ्रेंस हुई थी वेट्स और मेजर्स पर। अब यहाँ से हमें एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल करके आता है कि इनकी जो ट्वेंटी सेवेंथ जनरल कॉन्फ्रेंस हुई है वेट्स और मेजर्स पर, ये हुई कहाँ है, ये आपकी पेरिस फ्रांस के अंदर की गई है, ठीक है। प्रोफेसर अचंता उन अठारह लोगों में से हैं जो अलग-अलग कंट्रीज से चुन के लाए गए हैं और सातवें ऐसे भारतीय हैं जिन्हें इस कमेटी के अंदर चुना गया है। अब अगर हम बात कर लेते हैं एग्जैक्टली ये जो हम पढ़ रहे हैं तब से C I P M, C I P M ये है क्या, तो जो सी I P M है ये एक सुप्रीम इंटरनेशनल कमेटी है जिसका मकसद होता है कि ये वर्क करती है under authority of general conference of weights and measures, ठीक है। वेट्स और मेजर्स का जो आपका जनरल कॉन्फ्रेंस है उसके अंडर वर्क करती है और ये जो जनरल कॉन्फ्रेंस है ये हाईएस्ट इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको एक डिप्लोमेटिक ट्रीटी के थ्रू बनाया गया था, मीटर कन्वेंशन, ठीक है।
मीटर कन्वेंशन की साइनिंग की गई थी 1875 पेरिस के अंदर, और इसी के बाद से ये बनाया गया था आप लोगों का कॉन्फ्रेंस ऑन वेट्स, सॉरी ये आप लोगों का संस्था जो है वेट्स और मेजर्स का, इसके बाद ही बनाया गया था। तो अभी जैसे कुछ दिन पहले खबर आई थी कि किलोग्राम की डेफिनेशन में कुछ नई मॉडिफिकेशन की गई या कहीं पे भी, तो ये जो एसआई यूनिट्स होती है ना, स्टैंडर्ड इंटरनेशनल जो आपकी यूनिट्स होती हैं, इसके अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन करना होता है तो ये कमेटी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। समय समय पर इनकी मीटिंग होती है ये देखने के लिए कि जो भी यूनिट्स अभी हम बता रहे हैं क्या वो अप्रोप्रिएट है, क्या उस पर कुछ चेंजेस करने हैं, क्या कोई नई यूनिट इंट्रोड्यूस करनी है। तो ये जो पूरी पूरी कन्वेंशन होती है इसी पर इनकी बैठक हुआ करती है। अब इसी के अंदर एक भारतीय चुने गए हैं, वो बहुत बड़ी बात है क्योंकि पूरे विश्व भर से लोग इसमें आते हैं, पर एक भारतीय अगर जा रहा है तो वो कहीं ना कहीं भारत को ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है ना, ठीक है। मतलब एक भारतीय लोग जानेंगे ना कि हाँ ये भारतीय है, तो हमारा ही नाम उससे रोशन होता है, इसलिए ये अपने में हिस्टोरिक मूव होता है। खैर, तो ये जो पूरा हम देख रहे हैं ना कि आपका जनरल कॉन्फ्रेंस वेट और मेजर जो कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती है, इसको एक ट्रीटी के अंदर बनाया गया था। इस ट्रीटी का नाम है मीटर कन्वेंशन, ठीक है। इस ट्रीटी का नाम था मीटर कन्वेंशन और इसकी साइनिंग की गई थी 1875 पेरिस में, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन से तुम लोग कंफ्यूज मत होना, 1875 में की गई थी। और कहीं ना कहीं यही डेवलपमेंट और इम्प्लीमेंटेशन करता है सिस्टम ऑफ यूनिट्स का, ठीक है। फिलहाल में हम बात करें तो ये जो आप लोगों का CGPM आप लोग देख रहे हो तब से, ठीक है, general conference on weight and measure, ये रिप्रेजेंट करा जा रहा है चौंसठ मेंबर कंट्रीज के द्वारा। फिलहाल में इसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है चौंसठ मेंबर कंट्रीज के द्वारा और इनकी मीटिंग होती है every fourth year at International Bureau of Weight and Measure France. अब यहाँ पे जब हम लोग बातें करते हैं ना तो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आती हैं। अगर हमने उन्हें सही से देख लिया तो बहुत अच्छा, अगर हम लोग प्रेजेंट बॉडी एब्सेंट माइंड रह गए तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि ये एग्जाम में आपके मार्क्स खा जाता है। तो हमने क्या बता बातें करी कि इसको फॉर्म कब किया गया था। इंपॉर्टेंट एक और जो बात यहाँ से निकल के आई कि फिलहाल में जो जनरल कॉन्फ्रेंस है आप लोगों का वेट्स मेजर्स पर, इसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है चौंसठ मेंबर कंट्रीज के द्वारा और इनकी मीटिंग होती है हर फोर्थ ईयर पे, कहाँ पर? International Bureau of Weight and Measure जो कि स्थित होता है फ्रांस के अंदर, ठीक है, ये फ्रांस के अंदर स्थित है। इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो यही होता है कि ये CIPM जिसमें 18 मेंबर्स नामित किए जाते हैं, जिसमें से कि इनका भी नाम है, ये क्या कर रही है, प्रमोट कर रही है international formal harmonization of SI, meets annually and deliberated. तो वही वो काम करते हैं जो मैंने अभी आपको बताया। ये लोग एक बार ही बैठते हैं और तमाम तरीके की बातें करते हैं कि क्या हम लोगों को कुछ नया करना है, क्या किसी चीज़ की आ, किसी यूनिट को बदलना है, क्या उसमें कोई मॉडिफिकेशन करना है। ये इनका ओवरऑल एक मीटिंग होता है, ठीक है, वो आप लोग देख लिए यहाँ पर। अब देखो आ, ये जो अभी फिलहाल में चुने गए हैं वेणुगोपाल अचंता, ये C S I R N P L को बिलोंग करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है C S N C S I R N P L, National Meteorology Institute of India, it was established by Council of Scientific and Industrial Research, ठीक है। इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि यहीं से नामित हुआ इनका नाम, मतलब ये यहाँ के डायरेक्टर हैं, फिलहाल में इनको वहाँ पर अभी सिलेक्ट किया गया, ठीक है। तो इसको बनाया गया था नई दिल्ली में CSIR के द्वारा 1947 में। जो गवर्नमेंट है भारत की, इन्होंने इनेक्ट किया था Standard of Weight and Measure Act for the first time in 1956।
To ensure that every citizen has access to uniform standard of weights and measures that are tra- uh, traceable to the SI unit. During year 1957, India became a member of CGPM. तो देखो भाई, गुड मॉर्निंग। अब अगर इसको सोचो ना, किलोग्राम ग्राम नहीं होता तो आज बहुत सारे झगड़े ही नहीं होते। कितने घर में तो इसीलिए झगड़े होते हैं कि कोई सत्तर किलो का है, उसको बाई चांस किसी ने इकहत्तर कह दिया तो खड़ा हो जाएगा, इकहत्तर के नहीं हूँ मैं, सत्तर का हूँ, ठीक है। तो वो किलो उनका झगड़ा करा दिया, ठीक है। फिर वही किलो दुकानदार से भी झगड़ा करा देगा, एक किलो मांगा था आधा किलो दिया, बीस ग्राम कम दिया, ठीक है। खैर ये छोटी सी बात है। तो ये स्टैंडर्ड यूनिट है जो कहीं ना कहीं बड़ी महत्वपूर्ण है सभी के जीवन में। हम, मैं तो ऐसे नॉर्मल बता रही हूँ, बहुत बड़ी इनकी अंडरस्टैंडिंग है, बहुत बड़े स्तर पर ये अपना काम करती है, है ना। तो ज़रा ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग। हाँ, तो ज़रा आप सभी लोग एक चीज़ को यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो है अपने देश में इसको कब से लागू किया गया, कब से आया है। तो देखिएगा हमारे देश में पहली बार जो standard of weight and measures act है ये पहली बार 1956 में आया था, ताकि जितने भी सिटीजन हैं उनके पास एक्सेस हो यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड वेट और मेजर्स का, जो कि ट्रेसेबल है एसआई यूनिट्स के लिए। और 1957 के दौरान इंडिया जो है ये सीजीपीएम का क्या बना था, एक सदस्य बन गया था। ओके, चलो ठीक है, किसी को कोई दिक्कत दुख परेशानी कुछ बुरा लग रहा है? नहीं, आगे बढ़ा जाए हम लोग। All good, great. Yes, general conference on weights and measures CGPM. Okay, एक बात आप लोग बताइएगा, नहीं छोड़ो खैर अभी कंफ्यूज हो जाओगे, कंफ्यूज नहीं करना, अभी आगे बढ़ते रहना है। रसना आप लोग शायद जानते होंगे, रसना हम लोग बहुत पिया करते थे एक समय पे, है ना, मतलब घर घर में बड़ा मशहूर नाम है रसना का। आ, मुझे याद है कि मैं जब बहुत छोटी थी तो स्कूल में जब एग्जामिनेशन होते थे फाइनल, वो अप्रैल का टाइम होता था, जब घर आती थी तो मेरी माँ रसना बना कर रखी रहती थी and I was very much excited for that glass of Rasna, फिर जल्दी से जाकर उसे पिया करती थी, ठीक है। तो that was the best part of throughout the day, exam की टेंशन उस रसना से गायब हो जाती थी। खैर चलो, तो अभी हुआ क्या है कि popular drink brand Rasna founder Areez Khambatta dies. तो जो इस ब्रांड के फाउंडर थे अरीज खम्बत्ता, इनकी अभी हाल फिलहाल में डेथ हुई है। ओके चलो देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। Areez Firoz Shah Khambatta, the founder and chairman of Rasna Group, died on 19 November. In 1976, Khambatta established the popular orange flavored beverage brand, which went on to become a household name by the early 1980s.
Subsequently, the birth of Rasna Girl became an instant hit with its iconic I love you Rasna tagline. The Ahmedabad-based firm now has a diversified portfolio of spread beverages, concentrate soft, concentrated soft drink, energy drink selling across 60 countries. He, he was awarded the President of India's Home Guard, the Civil Defense Medal, and the Paschimi Star, Samar Seva and Sangram Medals. तो uh, मुझे ऐसा लगता है कि क्या पूछ रहा है ब्रज, Banking Wallah की जैकेट कैसे मिलेगी? सिलेक्शन लेकर आओ, Banking Wallah की जैकेट, PhysiCS WALLAH की जैकेट, सारी जैकेट मिलेगी। सिलेक्शन लेके जिस दिन ऑफिस आओगे ना, इसके साथ में इनाम भी मिलेगा, लेकिन सिलेक्शन लेकर आओ, बहुत कुछ मिलेगा। सब Banking Wallah की टीम, कोई नहीं करेगा मैं कर दूंगी अपने पर्सनल से, ठीक है, अपनी जैकेट दे दूंगी, बट मुझे तुम्हारा सिलेक्शन चाहिए, बस आ जाओ, ठीक है। चलो खैर, तो हुआ क्या, अ, हुआ क्या है, अरीज खम्बत्ता की हम बात कर रहे हैं। रसना आप लोगों को पता होगा, पहले एक नॉर्मल सी ड्रिंक की तरह से आती थी, उसके बाद से धीमे धीमे इवोल्यूशन हुआ उसका, इतनी तेज़ी से इवोल्यूशन हुआ कि आप लोगों ने देखा होगा उसका जैम आने लगा, उसका अलग से स्प्रेड आने लगा, फिर कुछ उसकी सॉफ्ट ड्रिंक्स आ गई थी मार्केट में, बहुत ही तेज़ी से फैल गया, ठीक है। मैं रसना से इतना जुड़ाव इसलिए फील कर रही हूँ क्योंकि मेरे एक चाचा जी ने उसकी एजेंसी भी ले ली थी, तो मुझे बहुत, अ, फील आता था, बड़ी मैं कनेक्टेड हूँ रसना से। अभी मैंने ये न्यूज़ पढ़ी कि फ़िलहाल में, अ, जो इनके फाउंडर थे उनकी डेथ हो गई, तो I was very much hurt, ठीक है। तो इनके फाउंडर का नाम क्या था? इनके फाउंडर का नाम था अरीज फिरोज शाह खम्बत्ता। इन्हें कौन-कौन से अवार्ड मिले थे, ये थोड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है एग्जाम में आने वाला, ठीक है। तो ये थोड़ा आप लोगों को पता होना चाहिए, अगर बाई चांस आ गया तो आप लोग इसे आसानी से कर पाओगे, इजंट it. अब ये जो आप लोगों का, ये जो आपकी न्यूज़ है, आपको पता होगी शायद कि ये आपकी ऑबिटुअरी सेक्शन में आती है। ऑबिटुअरीज की जो भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं वो यही पूछा जाता है कि कौन था, किस फील्ड से रिलेटेड था और इनकी डेथ हुई है। तो एक दो और क्वेश्चंस कुछ ऐसे पूछ लिए जाएंगे। हो सकता है क्वेश्चन को टफ करने के लिए आप लोगों से अवार्ड पूछ लिया जाए, लेकिन याद रखिएगा कि अवार्ड जब पूछा जाता है तो वो बहुत हाई लेवल के जो अवार्ड्स होते हैं, हाई लेवल से कहने का मतलब है भारत रत्न या जो हमारे हाईएस्ट सिविलियन, अ, अवार्ड्स होते हैं उनके बारे में पूछा जा सकता है। नॉर्मल ऐसे अवार्ड्स नहीं पूछा जाएगा, और अब ऐसे नॉर्मल क्वेश्चंस आते भी कम है, बट जानने में क्या रखा है, ठीक है। अब देखो ज़रा कुछ और ऑबिटुअरीज हम लोग याद करने की कोशिश करें कि हाल फिलहाल में और किन की किन की डेथ हुई है, तो देख लो एक एक करके हम लोग दो चार नाम और पढ़ लेते हैं। एक तो आप लोग याद रखिएगा दलजीत कौर, ठीक है, she was an actress. ये एक्चुअली मैं जब भी खोल रही थी ना अपना वो पेज, तो मुझे बार बार दलजीत कौर ही दिख रही थी कल से, पता नहीं क्या हो गया था एकदम से, यही बस दिख ही रही थी, ठीक है। इसके अलावा किसको याद रखिएगा, अब्बास मुंतासिर, Abbas Muntasir, he was a basketball player, ठीक है। तो एक इनको याद रखे रहो, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आप लोगों के। इसके अलावा याद रखे रहना है आप लोगों को किसको, श्याम सरन नेगी, ये मैंने आपको पूरा काफी बताया था डीप में। श्याम सरन नेगी ये पूरे भारत के सबसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने वोट किया था, शायद आप लोगों को याद होगी ये बात, ठीक है। और किसे याद रखे रहेगा आप लोग, Jamshed Irani, steel man of India, Jamshed Irani who is also considered as steel man of India, ठीक है। तो अभी हाल फिलहाल में इनकी भी डेथ हुई है, वो भी आप लोगों को याद रखनी होगी, ठीक है। और किसे याद रखे रहेगा आप लोग, अमौ हाजी, इनके बारे में तो आप सभी लोग पढ़े होंगे, इनका डिफरेंट ही टैग था, ठीक है। अमौ हाजी डर्टीएस्ट मैन, विश्व के सबसे डर्टी व्यक्ति थे अमौ हाजी, इनकी भी अभी अभी डेथ हुई है। तो ये वो लोग हैं जिनकी हाल फिलहाल में क्या हुई है, अभी डेथ हुई है। और इसमें श्याम सरन नेगी, जमशेद ईरानी, अब्बास मुंतासिर और अमौ हाजी, इन लोगों को बहुत इंपॉर्टेंटली आपको याद रखना है क्योंकि इनके डिफरेंट ही काइंड के रिकॉर्ड थे। सबसे गजब रिकॉर्ड था अमौ हाजी का, डर्टीएस्ट मैन। मुझे ऐसा लगता है कि आजकल की जो हमारी जनरेशन है वो इनका रिकॉर्ड बहुत ही आसानी से ब्रेक कर सकती है। अब दूसरा आगे कहेगा डर्टीएस्ट क्यों, मैं इनको ज़्यादा ब्रेक करके दिखाऊंगी, इनका रिकॉर्ड कर भी देंगे सब, ठीक है। और जमशेद ईरानी ये आप लोगों के स्टील मैन ऑफ इंडिया थे। Shyam Saran Negi the very first person to vote in independent India, ठीक है। हाँ, इन्होंने कभी भी आ, वो नहीं ली थी, तबस्सुम गोविल उनकी भी डेथ हुई थी। आ, कभी भी इन्होंने जो है ना नहाए नहीं थे बहुत सालों से, जब नहाए तो फिर चल बसे, क्या नहाने का फायदा। राजू श्रीवास्तव के के, हाँ वो भी अलग बात है। चलो अगली खबर देखो, नोवैक जोकोविक, माय पर्सनल फेवरेट। मैं नहीं जानती हूँ टेनिस को बहुत, लेकिन मैं नोवो नोवैक जोकोविक को जानती हूँ, इन्हें फॉलो करती हूँ जगह जगह, मुझे बहुत पसंद है, ठीक है। तो खैर चलो देखिएगा। गुड मॉर्निंग, तुम लोग बहुत जल्दी आ रहे हो, क्या बात है, और जल्दी आ जाया करो थोड़ा, इतनी जल्दी क्यों आए हो, साढ़े नौ बजे आते जब सेशन खत्म ही हो जाता। मैम एल आई सी असिस्टेंट में Current Affairs आता है क्या? बैंक और इंश्योरेंस का एक ऐसा पेपर नहीं है जिसमें तुम बिना Current Affairs के पढ़ के पास हो जाओ, बता रही हूँ मैं तुम्हें। तो ये सोचना भी मत अगर तुम्हें निकालना हो और Current Affairs को साइड लाइन कर रहे हो, कभी ये गलती मत करना, Current Affairs पढ़ना ही पढ़ना है, वरना समझ लो तुम्हारा क्या होगा। चलो दोस्तों देखते हैं, हम बातें करते हैं जरा। देखो नोवैक जोकोविक कहाँ के हैं, सर्बियन टेनिस प्लेयर हैं, है ना। अब देखो जैसे आप लोग क्रिकेट देखते होगे उसमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तमाम मैचेस होते हैं, वैसे आप लोगों का ये भी होता है टेनिस। मैं छोटा सा ओवरव्यू आप लोगों को दे देती हूँ। तो इसमें भी आप लोगों का एक एटीपी का फाइनल होता है, फिर एक आप लोग सुनते होगे ग्रैंड स्लैम, है ना। तो ये जो एट स्लैम है ना, एक सेकेंड।
मज़ा आ गई बिल्कुल। चलो ठीक है, तो ये जो एटीपी फाइनल्स होता है ये पूरे साल में नाइन होते हैं और इसका जो विनर होता है उसे एक हज़ार पॉइंट्स मिलते हैं। ठीक है, सबसे बड़ी बात होती है कि जब भी लोग एटीपी फाइनल्स खेलने जाते हैं तो जो टॉप सीडेड प्लेयर होता है उन्हें पहला मैच नहीं खेलना होता है, ये आपका एटीपी फाइनल्स होता है। ठीक है, लेकिन फिर आता है ग्रैंड स्लैम। ग्रैंड स्लैम साल में साल में चार बार होते हैं, मतलब चार होते हैं ओवरऑल। ओके, और इसका जो विनर होता है उसे टू थाउजेंड पॉइंट्स मिलते हैं। ग्रैंड स्लैम कंपैरेटिवली बड़ा होता है किससे, एटीपी फाइनल से। ओके, अब ग्रैंड स्लैम जो है, मैंने क्या कहा, एटीपी का जो भी पहला मैच होता है उसमें कभी भी ये लोग आ, कभी भी जो है इन्हें जो टॉप सीडेड प्लेयर है उन्हें पहला मैच खेलने की नीड नहीं है, लेकिन ग्रैंड स्लैम में सभी को पूरे मैचेस खेलने होते हैं। ठीक है, और सबसे बड़ा जो होता भी है वो आपका ग्रैंड स्लैम होता है, एटीपी से कहीं ज़्यादा बड़ा होता है। ठीक है, ये आप लोग अगर देखोगे और आप सोचते होगे कि अभी तो ये एटीपी जीते थे, अभी तो ये ग्रैंड स्लैम जीत गए, आप लोगों को थोड़ी सी कंफ्यूजन होती होगी, यहाँ पे वो कंफ्यूजन आपकी नहीं रह जाएगी, वो दूर हो जाएगी, इसलिए मैंने आपको थोड़ा ये भी बता दिया। हाँ, न्यू बैच स्टार्ट हो रही है कल से, बिल्कुल हो रही है, क्यों नहीं होगी। अब एक बात और देखिएगा आप सभी लोग, जरा हम लोग देख लेते हैं कि ये खबर क्या है, फिर हम लोग थोड़ी ग्रैंड स्लैम पे बातें कर लेंगे। खबर ये है कि जो नो, नोवैक जोकोविक जी हैं, जो कि सर्बियन टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने अभी अभी नॉर्वे के कैस्पर रुड को जो है हरा दिया है और इसके साथ ही साथ जो वो Djokovic first title at event since 2015 and the one that matches Roger Federer's record, the 35-year-old Djokovic is the oldest player to win the title. ठीक है, तो ये जो एटीपी फाइनल्स का टाइटल है ये सबसे अभी तक वृद्ध वृद्ध भी कितने हैं, वृद्ध में 35 साल के जिन्होंने इस टाइटल को जीता है। एटीपी फाइनल्स जैसा आप लोगों ने देख लिया कि ये मेंस टेनिस टूर्नामेंट प्लेयर प्ले करते हैं, इंडोर हार्ड कोर्ट्स पर इसे खेला जाता है। ठीक है, ये hard courts, clay court, grass court, hard court होती है अलग अलग टाइप की, तो इसे हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो है ये सीजन एंडिंग इवेंट था हाईएस्ट रैंक सिंगल्स प्लेयर्स के लिए और डबल टीम के लिए एटीपी टूर का फिफ्टी थर्ड एडिशन था इस टूर्नामेंट का और सेकेंड टाइम था Turin hosted the ATP tour. Doubles में कौन जीता है, Rajeev Ram from US and Joe Salisbury. तो खास बात यहाँ पर क्या हुई थी, हाँ अब यहाँ पे जो खास बात हुई थी वो ये हुई थी कि जोकोविक जी जो हैं ये अपना छठा एटीपी फाइनल्स टाइटल जीते थे और इन्होंने किसका रिकॉर्ड इक्वल कर लिया है, रॉजर फेडरर। तो रॉजर फेडरर भी आप लोग जानते ही होंगे कि जो रॉजर फेडरर है ये अपने में ही बहुत बड़े प्लेयर माने जाते हैं। रॉजर फेडरर, राफेल नडाल और नोवैक जोकोविक, ये तीनों टॉपेस्ट टॉपेस्ट लेवल पर होते हैं। यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि जोकोविक जी जो है ये अभी अपना छठा एटीपी फाइनल टाइटल जीत गए और इन्होंने किसका रिकॉर्ड जो है मैच कर लिया है, रॉजर फेडरर जी का रिकॉर्ड मैच कर लिया है। अगर मैं आप लोगों से थोड़ी सी डिस्कशन कर लूँ ग्रैंड स्लैम की, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत दुख परेशानी कोई ऐसा है जो जल्दी में है फिलहाल में, कोई भी ऐसा जो कि फिलहाल में जल्दी में है, एवरीथिंग ओके?
चलो भाई, मुझे उम्मीद है कि आप लोग अभी जल्दी में नहीं होगे, ठीक है। तो देखो, जो मैंने आपको बताया कि जो ग्रैंड स्लैम होते हैं ये चार होते हैं, क्यों मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ, क्योंकि दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली बात है, ठीक है। तो जो ग्रैंड स्लैम होते हैं ये कितने होते हैं टोटल, ये आपके टोटल चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? Australian Open, US Open, French Open और विम्बलडन, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विम्बलडन, ठीक है, सॉरी विम्बलडन और आपका होता है यूएस, ठीक है। अब यहाँ पे खास बात ये आती है कि जो ऑस्ट्रेलियन और यूएस ओपन होता है ये दोनों हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं। ये भी हार्ड कोर्ट पे खेला जाएगा और ये भी हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फ्रेंच की, तो फ्रेंच जो है इसको कहाँ खेला जाता है, इसको खेला जाता है क्ले कोर्ट पर। पूछा जाता है कभी कभी, में भी पूछ लिया जाए, ठीक है। फ्रेंच को खेला जाता है क्ले कोर्ट पर। और अगर हम लोग बात कर लेते हैं विम्बलडन, तो विम्बलडन जो है ये आप लोगों का, यस, ये आप लोगों का अब एक ही बचा था ग्रास कोर्ट पर, ठीक है। तो ये चार आप लोगों के ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। और फिलहाल में हम देखें तो जो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है ये हार्ड कोर्ट पर होता है, फ्रेंच ओपन होता है ये आप लोगों का क्ले कोर्ट पर होता है, विम्बलडन ग्रास और यूएसए हार्ड कोर्ट। ऐसे याद रख सकते हो। ऑस्ट्रेलिया में यूएस आ रहा है ना, तो ऐसे आप लोग याद रख सकते हो, ये दोनों हार्ड पर है, ये क्ले पर है, ये ग्रास पर है। ऐसे याद रखना आसान होगा शायद आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अगर हम लोग रिकॉर्ड्स की बात करते हैं, ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जो नोवैक जोकोविक जी हैं ये और रॉजर फेडरर, ठीक है, इसमें जो राफेल नडाल जी हैं इनके पास में सबसे ज़्यादा अभी तक का फिलहाल में ये रिकॉर्ड है। राफेल नडाल के पास में ये कितना है, राफेल नडाल के पास ये टोटल है आपका 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स, ठीक है। सबसे ज़्यादा आज तक ग्रैंड स्लैम जीतने वाले आपके राफेल नडाल हैं। इनको याद रखे रहो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, पूछे जा सकते हैं आप लोगों से यहाँ पे क्वेश्चन, ओके। चलो, किसी को कोई दिक्कत दुख परेशानी, everything okay, shall we move forward, ठीक है। हाँ, क्या आप में से कोई मुझे ऐसा है जो बता सके कि इस बार कौन कौन जीता था इन्हें? रॉजर फेडरर अभी अभी रिटायर हुए हैं, बहुत मशहूर न्यूज़ हुई थी, मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक सारे लोगों को ये बात याद भी हो गई होगी। नहीं बताओगे? देखो ये दोनों जो है ना, ये 2022 का राफेल नडाल जीते थे, इसी से मैंने दोनों को ऊपर नीचे लिखा था। ये जो दोनों गेम हुआ था आप लोगों का, ऑस्ट्रेलियन और फ्रेंच ओपन, ये दोनों आपका राफेल नडाल जीते थे, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा विम्बलडन को नोवैक जोकोविक जीते हैं और यूएस ओपन को कार्लोस अल्काराज़ जीते हैं, ठीक है।
जोकोविक और यूएस ओपन को कार्लोस अल्कराज जीते हैं। ये इस बार के विनर थे। वुमेन आप लोग देख लेना, मैंने मेंस आपको बता दिया, वुमेन मुझे याद भी नहीं आ रहा है इसलिए मैं आपको नहीं बता पा रही हूँ, बहुत ही शर्म की बात है पर नहीं याद आ रहा है, क्या कर सकते हैं, ठीक है। चलो अगली खबर हम देख लेते हैं, बहुत टाइम हो गया इसमें। पीएम किसान के अंदर जो नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज हैं ये 10 करोड़ से ज़्यादा क्रॉस कर चुके हैं। तो पीएम किसान क्या होता है? पीएम किसान देखो इसकी लॉन्चिंग की गई थी 2019 में। कब आया था ये? 2019 में आया था। और बेसिकली क्या था, कहा गया था कि जितने भी हमारे वहाँ पर फार्मर फैमिलीज हैं, ठीक है, फार्मर फैमिलीज का क्या मतलब था? इसका मतलब ये नहीं कि, कि कोई है जिनके भाई वाई विधायक हैं और वो फैमिली जो मतलब वो फार्मर हैं तो वो कहेंगे मैं फार्मर फैमिली हूँ, या कोई और है जिनके घर का कोई जज वज रिटायर्ड है वो फार्मर है तो कह रहा है मैं फार्मर हूँ। नहीं, फार्मर का मतलब यहाँ पर ये था जिसके पास में लैंड बहुत कम है, जिसके ऊपर डिपेंडेंट वाइफ और बच्चे हैं। फार्मर से मतलब ये था जिसके घर में कोई विधायक या बहुत बढ़िया पेंशन वाला, उनको नहीं इंक्लूड किया जा रहा था, ठीक है। तो इसकी लॉन्चिंग की गई है 2019 में। पहले पहले कहा गया था कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ दो कैटेगरी फार्मर्स की आएंगी, स्मॉल और मार्जिनल। तो स्मॉल और मार्जिनल क्या है यहाँ एक बार ही देख लो, एक था स्मॉल और एक था मार्जिनल। स्मॉल फार्मर्स का यहाँ पर मतलब था वो फार्मर्स जिनके पास में जो लैंड है ये 1 से 2 हेक्टेयर है, और मार्जिनल का मतलब था जिनके पास में 1 हेक्टेयर तक की लैंड है, ठीक है। तो ये आप लोगों के स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स थे जिनके पास में लैंड थी। इस तरीके से इनको क्या किया गया था, इनको डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। अब देखो फिलहाल में बताया गया है कि पीएम किसान इसके बाद से लाया गया था और कहा गया था कि पीएम किसान 2019 में लॉन्च करके जो भी हमारे वहाँ पे ये फार्मर्स होंगे, बाद में इसको एक्सटेंड कर दिया गया था फार्मर फैमिलीज को, ठीक है। इसको एक्सटेंड कर दिया गया था फार्मर फैमिलीज को, ये एक्सटेंड कर दिया गया था। पीएम किसान योजना के अंदर ये था कि जो भी किसान है जो पुअर हैं उनको क्या किया जाएगा, उनको फाइनेंशियली हेल्प किया जाएगा, जिसे हम सीधी भाषा में कह सकते हैं इन्हें फाइनेंशियली असिस्ट किया जाएगा, ठीक है। इन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। कितने की फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाती है? ये दी जाती है 6000 पर ईयर। और ये जो 6000 पर ईयर है ना, ये कैसे होता है? 2000 इंटू 3 इंस्टॉलमेंट्स, इस तरीके से दी जाती है। तो जो भी किसान इस कैटेगरी, सॉरी ओके, तो जो भी ऐसा किसान होता है जो कि इस कैटेगरी में आता है, जो इसके लिए एलिजिबल है, उन सभी को हर साल जो है 2000 रुपये तीन अलग अलग इंस्टॉलमेंट में दिया जाता है पीएम किसान के अंदर। अभी फिलहाल में खबर ये आई है कि जो पीएम किसान स्कीम है, जो कि एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ये सप्लीमेंट की जा रही है financial need of land holding farmers की। अभी ये बताया गया है कि जो रिलीज किया गया है, बेनिफिट्स दिए गए हैं फार्मर्स को इंस्टॉलमेंट पीरियड अंडर पीएम किसान, ये अब 10 करोड़, 10 करोड़ फार्मर्स को क्रॉस कर चुका है। 3.16 करोड़ इसमें फार्मर्स थे जब पहला इंस्टॉलमेंट पीरियड आया था। More than 3 times increase in over 3 years. तो वही बताया गया है कि पिछले 3 सालों में तिगुना इंक्रीमेंट देखने को मिला है नंबर ऑफ फार्मर्स में पीएम किसान के अंदर, यानी कि लोगों के अंदर जागरूकता है और लोगों को जिसके लिए लाया गया था एटलीस्ट उसे कुछ बेनिफिट इससे मिल पा रहा है, which is a good sign. ठीक है, अब देखिएगा कि पीएम किसान जो है ये span of 3 years has successfully provided assistance of more than 2 lakh crore to crores of uh, needy farmers. Of this amount, more than 1.6 crore have been transferred since the lockdown due to COVID pandemic. eKYC लाया गया था इसमें, ठीक है, तो eKYC of the farmer and payment using Aadhaar payment bridge has also been initiated. इसके अलावा in an empirical study conducted in association with ICAR, the International Food Policy Research Institute found that the scheme has enabled greatly in addressing the liquidity constraints of farmers for buying agricultural inputs. तो इसको इसलिए ही लाया गया था ताकि जो भी काफ़ी सारे ऐसे किसान थे जिनको नहीं लाया गया था, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि सबको मिला था, बहुत सारे ऐसे थे जिन्हें नहीं मिला था, और ऐसा होता भी है क्योंकि हमारे वहाँ पे क्या एक सीन है, जो लोग मतलब आप लोग अगर एक चीज़ को फोकस करो, बहुत ही शर्मनाक बात है, कुछ लोग इसके बेनिफिट लेते होंगे, अपने आप को पेपर पे दिखाते होंगे कि मैं बहुत गरीब हूँ, और ये जो बेनिफिट है ना जो किसी और के लिए वो खुद लेती लिए होंगे, और इसको बहुत प्राउडली अपने घर में बताते होंगे मैं इतना स्मार्ट हूँ कि मैंने उसका छः हज़ार रुपया भी ले लिया। आपने ले लिया, लेकिन आप सोचो जो उतना स्मार्ट नहीं है उससे तो नहीं मिल पाया ना आपकी वजह से। तो ये स्मार्टनेस तो अच्छी नहीं है कि आप दुनिया भर के लोगों का जो है कुछ भी लेकर के छीन के चल रहे हो और अपने आप को स्मार्ट भी बता रहे हो। तो ये एक प्रॉब्लम है हमारे देश में, और उसको सब लोग बोलते भी हैं, पूरे घर बोलेंगे उसको देखो, उससे कुछ सीखो, ठीक है, उससे कुछ सीखना मत तुम लोग, क्योंकि जिसके लिए उसके लिए जाने दो, छः हज़ार रुपये आप लोग कमा लोगे, आपके घर आ जाएगा, लेकिन जिसको ज़रूरत है उसके लिए ये बहुत बड़ी रकम है। तो वही है भाई, इसके अंदर क्या क्या अभी वृद्धि हुई है, कैसे वो चीज़ें बढ़ी है, वही सारी चीज़ें आपके सामने यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है, देख लीजिएगा आप लोग। पीएम किसान किसान की लॉन्चिंग कब की गई थी? इसकी अप्रैल में लॉन्चिंग की गई थी गोरखपुर से। अनाउंसमेंट किया गया था 2019 का जो इंटरिम बजट आया था उसमें, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगली खबर हमारी क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। COP27 अगर आप लोग देखो आ, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ की डेफिनेशन निकालनी बड़ी मुश्किल रह रही थी, loss and damages. Loss and damages जो आपकी क्लाइमेट की वजह से होती है, इसकी डेफिनेशन अपने में ही बहुत बड़ी बात है, और इसको लेकर के बड़ी कंफ्यूजन थी कि इसका लॉस एंड डैमेज का हम लोग डेफिनेशन कैसे निकालेंगे और इससे फ़ायदा किसे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी दिनों से एक मुद्दा चल रहा था जिसकी फिलहाल में देखा जाए तो कुछ हद तक इसको सॉर्ट आउट किया गया है, ठीक है। अब जितने भी लोग सेशन में ये बताओ, COP27 का इस बार का वेन्यू क्या था? What was the venue for COP27? सभी लोग बताओ।
हम्म। ओके, तो मुझे सबसे पहला आंसर मिला है अमन से, then again I am getting answer from Narayan, then Tanwar, Tasmita, Sumit, real किन्नुसो, Narayan, everyone is answering great. देखो भाई, COP 27 का वेन्यू है इजिप्ट, शर्म अल शेख। COP 28 ये कहाँ होगा? UAE। और 26 ग्लासगो स्कॉटलैंड का था, ठीक है। तो ये पिछले तीन है, याद रखे रहो, कभी कभी बनता है पिछला और अगला कहाँ कहाँ पर हुआ था, कहाँ कहाँ होने वाला है, ऐसे मतलब एग्जाम के क्वेश्चंस आ जाते हैं, आप लोगों से पूछे जाते हैं कभी कभी। ओके, तो चलो देख लेते हैं हम लोग और जानते हैं कि एग्जैक्टली ये लॉस एंड डैमेज है क्या, ठीक है। देखो लॉस और डैमेज फंडिंग अभी अभी कहा गया है, जो आप लोगों का ये COP 27 समिट हुआ है, इस COP 27 समिट के अंदर कहा गया है फिलहाल में जो भी डेलीगेट्स थे यूएन की, इन्होंने कहा है कि हम लोग मिल करके एक लॉस एंड डैमेज फंड बनाएंगे। क्या बनाएंगे? हम लोग मिल करके एक loss and damage fund create करेंगे, ये इनका कहना था। क्यों? ताकि जो भी सबसे ज़्यादा वल्नरेबल कंट्रीज हैं उनको कंपनसेट किया जा सके, ठीक है। अब जैसे कतर है, मुझे कतर या कुवैत ऐसी कंट्रीज हैं जो कि इसके लिए वल्नरेबल नहीं है, जो भी अर्थक्वेक वगैरह आती है बहुत, लेकिन जापान, इंडिया, ये सब बहुत ही वल्नरेबल है इनके लिए, ठीक है। अभी आप लोग शायद देखे हो कि सोमालिया का फमीन, ये बहुत बड़ा इशू है इस समय, बहुत ही बड़ी चीज़ है। तो ऐसी ऐसी घटनाएं लगातार घटनाक्रम चल रही है ना, मतलब हम लोग जान ही नहीं पाते हैं। हमारे देश में इतने बड़े बड़े कारनामे करके बैठे हुए हैं। अब एक लड़की को 35 उसमें काट के भर के फेंक दिया गया है, उसी पे मीम चल रहा है, उसी में सब बिजी हैं अपना और मीम बना दिए होंगे चार, ठीक है। उसी को लोग शेयर कर रहे हैं, दिखा रहे हैं कि हम हिंदुत्व फॉलो कर रहे हैं और दूसरा कह रहा है मुस्लिम खराब नहीं है। इसी में हम सब बिजी रहते हैं, हम लोग कभी काम की चीज़ नहीं देख पाते हैं। लेकिन देखो ये भी बहुत बड़ा इशू चल रहा है विश्व का, ठीक है, सोमालिया फेमीन एंड ऑल। तो देखो है क्या एग्जैक्टली कहा गया है कि एक लॉस एंड डैमेज फंड बनाया जाएगा जो कि कंपनसेट करेगी मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज को, जो कि सबसे ज़्यादा इफेक्ट है क्लाइमेट चेंज की वजह से, ठीक है। तो जो भी मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज हैं इनको क्या करेगी ये एक तरीके से कंपनसेट करेगी। लॉस एंड डैमेज जो मैंने आपको कहा गया कि लॉस एंड डैमेज का एक जो डेफिनेशन लाना था ये बहुत मुश्किल हो रहा था कि लॉस एंड डैमेज का एग्जैक्टली डेफिनेशन क्या होगा। तो लॉस एंड डैमेज में कहा गया है, इसकी डेफिनेशन को बताया गया है कि जो इम्पैक्ट है क्लाइमेट चेंज का, जिसको कोई किसी भी तरीके से मिटिगेट नहीं कर सकता है, तो कह सकते हो आप लोग इट कैन नॉट बी मिटिगेटेड। ये आपके एग्जाम में टफ क्वेश्चन करके पूछा जा सकता है आरबीआई वगैरह में भी, ठीक है। विच कैन नॉट बी मिटिगेटेड और कांट बी अडाप्टेड।
ठीक है, तो ये अभी बताया गया है कि लॉस एंड डैमेज का मतलब है एक ऐसी चीज, कुछ ऐसी डैमेजेस जिसको आप लोग नहीं मिटिगेट कर सकते हो, अवॉइड नहीं कर सकते हो, ना तो उसको आप अडेप्ट कर सकते हो क्लाइमेट चेंज के हिसाब से। अब इसमें सिर्फ आपकी इकोनॉमिक डैमेज ही नहीं है, लॉस ऑफ लाइवलीहुड भी कहोगे, ठीक है, तो इसमें क्या क्या हो जाएगा, जो इकोनॉमिक डैमेज है उसको तो आप कहोगे ही, इसके साथ में जो लॉस ऑफ, अब जैसे नेपाल में आया आप लोगों का अर्थक्वेक, तो उसमें कुछ लोगों की जान गई, क्या वो ज़रूर, क्या वो लोग किसी के कुछ थे नहीं, क्या उनकी जान की कोई महत्व नहीं है? बिल्कुल है। तो जो लॉस ऑफ लाइवलीहुड हो जाएगा आप लोगों का, इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी का जो हमारे लॉस हो रहा है, ठीक है, किसका लॉस? बायोडाइवर्सिटी हो गई, बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो जाएगा, ठीक है, जिनकी भी कुछ कल्चरल इंपॉर्टेंस है इनका लॉस, ये सारी की सारी चीजें मैंने क्या बताया आपको, मैंने ये बताया कि जो लॉस और डैमेज है ये फंड इन सभी के लिए यूज किया जाएगा। और लॉस और डैमेज का मतलब है वो लॉस और डैमेज जिसको हम नहीं अवॉइड कर सकते हैं और जिसको हम अडॉप्ट भी नहीं कर सकते हैं अपनी अलग अलग आदतों से, ठीक है। तो अब इससे फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि ऑलरेडी जब इसकी डेफिनेशन दे दी गई है, बता दिया गया है किसके किसके लिए यूज हो रहा है, तो इससे फायदा होगा कि जो ऐसी कंट्रीज है ना उनके लिए स्कोप बढ़ गया, जो कंट्रीज है ना इनकी फंडिंग का स्कोप बढ़ गया। नहीं तो मान लो कोई ऐसी साइट है जहां पे हैबिटेट इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन मान लो उसकी कल्चरल बहुत इंपॉर्टेंस है, उसका कुछ लॉस हो रहा है, कहीं बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा है, तो तमाम बातें दिखा करके पेपर पे उसको शांत कर दिया जाएगा। लेकिन जब इन सभी को इसके अंदर इंक्लूड कर लिया जाएगा तो जो भी कंट्रीज रिस्पॉन्सिबल है या जो ये फंड है, इस फंड के थ्रू यहाँ पे पैसे आने होंगे। तो ये एक अच्छा मूव होगा अगर ऐसा होता है तो, कि ये जो कंट्रीज हैं इनके लिए फंडिंग का स्कोप क्या हो जाएगा, कंपैरेटिवली बढ़ जाएगा, which is a good sign अगर इसको इंप्लीमेंट कर दिया गया तो, ठीक है। अब जरा ध्यान दो और सभी लोग और कुछ बातों को याद रखे रहिएगा। इसका कॉन्सेप्ट कब से चल रहा है, इसका कॉन्सेप्ट शुरू किया गया था जब आप लोगों का United Nation Convention on Climate Change शुरू हुआ था। United Nation Framework for Convention in Climate, ये नाइनटीन नाइंटीज़ एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, लेकिन नब्बे के दशक के बाद से इसको शुरू कर दिया गया था, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, जो भी हमारे वहां पर लीस्ट, जैसे जो कंट्रीज होती हैं developed, under developed, developing, least developed, ऐसी जो होती हैं, तो जो सबसे ज़्यादा नुकसान सहती हैं वो आपकी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं। तो जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं इनका बहुत दिन से ये कहना था कि इस तरीके का आप लोग कुछ इस्टेब्लिश करके दो ताकि हम लोग जो है सफ़र कर रहे हैं उसको ख़त्म किया जा सके, उस पर थोड़ा फोकस किया जा सके, उसको कंपनसेट किया जा सके। लेकिन सभी के लिए ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। अब जाकर के इस पर काफ़ी सारी बातें चल रही हैं। तो अभी तक देखा जाए कि कौन कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं जिन्होंने इसमें हामी भरी है कि ठीक है हम लोग ऐसा कर सकते हैं। तो देखो, Financial pledges for loss and damage funding came from multiple countries including Austria, Belgium, Canada, France, Germany, New Zealand, joining Denmark and Scotland which had made pledges previously. तो ये वो कुछ कंट्रीज थी जिन्होंने अपनी तरफ से मंजूरी दी थी कि हाँ आप इस तरीके का क्या करो, इस तरीके का आप एक फंड शुरू करो जिसमें हम भी भागीदार होंगे, हम भी आपके साथ में कुछ इसमें क्या करेंगे, कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करेंगे। जो एक्सपेक्टेड मॉनेटरी कंपनसेशन है एल एन डी फंड से, इसको कहा जा रहा है कि ये नियरली 500 बिलियन डॉलर होगा and rising by 200 billion dollar annually. ठीक है, A summary document of all the major decisions taken from the 2 weeks called Sharm el-Sheikh Implementation Plan highlighted that a global transformation to a low carbon economy is expected to require investments of at least 4 to 6 trillion dollar a year. ये सब छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो एग्जाम में आते हैं। ठीक है, कि जो ग्लोबल ट्रांसफॉर्मेशन है लो कार्बन इकोनॉमी की, इसको एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये इन्वेस्टमेंट कितने तक की लगेगी, तो 4 से 6 ट्रिलियन डॉलर तक की इन्वेस्टमेंट यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, अब ये तो चलो भाई लॉस एंड डैमेज फंड हो गया, मैंने आपको बता दिया कि loss and damage fund create किया जा रहा है, लॉस और डैमेज की क्या डेफिनेशन है, कहाँ कहाँ पर पैसे दिए जाएंगे, किस किस रीजन से दिए जाएंगे, सबसे ज़्यादा फायदा किन कंट्रीज़ को होगा, इसकी शुरुआत बातें कब से शुरू कर दी गई थी, ये सब हमने देखा। थोड़ी सी हम लोग अगर बातें कर लें यहाँ पर, एक और भी चीज़ मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगी कि इंडिया का क्या क्या मूव है, यानी कि जो इंडिया है इन्होंने इसके लिए अभी तक क्या क्या किया है अपनी तरफ से, किस बारे में इन्होंने सोचा है। ठीक है, तो देखो ज़रा इंडिया का जो इनिशिएटिव है, पहला है national adaptation fund for climate change, national adaptation fund for climate change. ठीक है, तो पहले तो भारत की तरफ से जो एक इनिशिएटिव है वो आप लोगों का N A F double C है, national adaptation fund for climate change. ठीक है, ये 2015 में शुरू किया गया था ताकि जो भी एडेप्टेशन है क्लाइमेट चेंज से स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को दिया जा सके। कब शुरू हुई है इसकी? 2015 में इसकी शुरुआत हुई है। फिर नेशनल क्लीन एनर्जी फंड होता है हमारे वहाँ पर, नेशनल क्लीन एनर्जी फंड, एक ये पॉइंट हो जाता है। नेशनल क्लीन एनर्जी फंड जो है इसको बेसिकली कार्बन टैक्स की तरह से लाया गया था, इसके बारे में हम अभी नहीं बात करेंगे। फिर एक होता है national adaptation fund, national adaptation fund, ये इंडिया की तरफ से कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो लाई गई हैं, ऐसी कोई भी मतलब क्लाइमेट चेंज की वजह से जो भी विनाशकारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं उसकी फंडिंग करने के लिए ये इंडिया की तरफ से उनकी कुछ क्या है नो नो, अभी तक जो भी बातें हुई है जर्मनी कनाडा आगे आकर के बोलते हैं ऐसा कुछ करेंगे, बट बाकी कंट्रीज की सहमति नहीं होती, या कह सकते हो कि उसको पूरा नहीं किया गया, ठीक है। तो वो अभी वैसी ही बात चल रही है, इसी से ही नए नए फंड्स की बात चलती आ रही है, ठीक है। तो उसको गैदर नहीं किया गया था, उसकी कोई उस पर आप लोग कह सकते हो कोई भी फ़ायदा ऐसा नहीं देखने को मिला था, ठीक है। इसी वजह से अभी लॉस और डैमेज फंड की भी बातें फिलहाल में चल रही हैं, ठीक है। क्योंकि जब ग्लासगो की आपकी समिट हुई थी तो एक टास्क फोर्स बैठाया गया था, इसीलिए कि लॉस और डैमेज का प्रॉपर डेफिनेशन दे और बताए कि क्या क्या किया जा सकता है। खैर चलो अभी हम लोग वहाँ नहीं जाते हैं, अभी फिलहाल में आप लोग यही याद रखे रहो, ठीक है। अगला देखो, Kerala top in daily wage payments, ठीक है। देखो डेली वेज आप लोग जानते होंगे कि दिन भर की मजदूरी करते हैं, उसके बाद से जो भी उनके बट्टे होते हैं वो नहीं दे दिया जाता है, वो अपना लेकर जाते हैं, ठीक है। तो ये दिन भर की मजदूरी वाला एक अभी लिस्ट जारी करी गई जिसमें बताया गया है आरबीआई का जो हमने देखा था ना, जिसमें हमने देखा कि जो स्टेट्स हैं स्टेट्स का कितना ज़्यादा फिस्कल डिफिसिट हो गया है। तो हम लोगों ने कल handbook on handbook on states करके एक रिपोर्ट देखी थी। फिलहाल में हम लोग फिर से वही देखने जा रहे हैं कि आरबीआई की जो हैंडबुक ऑफ स्टेट्स करके रिपोर्ट आई है, handbooks of state on Indian states, इसमें कुछ रिपोर्ट में कुछ चीज़ें बताई गई हैं, जिसमें एक पॉइंट ये है कि एक डेली वेज कंस्ट्रक्शन वर्कर, यानी कि जो कंस्ट्रक्शन साइट्स पर जो लोग काम कर रहे हैं ना, तो जो एक daily wage construction worker Kerala में है, ये on an average 837.3 rupees per day earn कर रहे हैं, जो कि 250 हम देखें तो त्रिपुरा में पा रहे हैं वही सेम वर्कर, और दो सौ सड़सठ पा रहे हैं मध्य प्रदेश में, दो सौ छियानवे मिलता है गुजरात में, तीन सौ बासठ मिलता है महाराष्ट्र में। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या होता है कि केरल जो है ये टॉप कर रही है इसमें, लेकिन सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ पर देखने को मिलती है? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र। और सबसे ज़्यादा लोग माइग्रेट करके भी गुजरात और महाराष्ट्र जानते जाते हैं। पर आप देखो कि केरल में एक वेज अर्नर को कितना मिल रहा है और गुजरात में कितना मिल रहा है, तो हम देख सकते हैं कि केरल में एक wage earner 837.3 rupees per day पा रहा है, वही सेम काम के लिए एक जो वर्कर है वो गुजरात में तीन सौ बासठ पा रहा है, और सॉरी महाराष्ट्र में तीन सौ बासठ पा रहा है और सिर्फ दो सौ छियानवे गुजरात में पा रहा है। कितनी पैथेटिक बात है, ठीक है। मैं आपसे कई बार कहती हूँ, केरल जाओगे, तमिलनाडु जाओगे, तमिलनाडु तो नहीं बट केरल में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट माहौल है। केरल में इतनी पॉवर्टी आप नहीं देखोगे जो कभी भी आप यूपी के इर्द गिर्द देखोगे। केरल बाकी मामलों में अगर रहने भी दें हर चीज़ में अच्छा है, लेकिन पॉवर्टी में बहुत मतलब उन्होंने एलिवेट कर लिया, पॉवर्टी को बहुत दूर कर दिया है। फिलहाल में बहुत कम आपको ऐसी चीज़ें दिखेंगी। सबसे बड़ी बात है केरल के अंदर कोट्टायम है जहाँ पे ज़ीरो पॉवर्टी देखने को मिलेगी। ज़्यादातर लोग वहाँ पर जो है वो अच्छी लाइफस्टाइल अपनी लीड कर रहे हैं, ठीक है। खैर देखो, जम्मू कश्मीर की हम बात करें तो एकमात्र ये ऐसा हमारे रीजन में एक ऐसा जगह है जहां पर एक वेज अर्नर पाँच सौ रुपये, पाँच सौ उन्नीस रुपये पर दिन जा पाता है। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में 478 है, हिमाचल प्रदेश में इनकी जो अर्निंग है 462 है, हरियाणा में 420 है, आंध्र प्रदेश में 409 दिया जाता है। किसको? कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को। तो ये जो डेली मतलब काम कर रहे हैं उसके बाद से इन्हें इस तरीके से पेमेंट की जाती है। अब यहाँ पे देखिएगा ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, तो जो गुजरात है इन्होंने बताया कि इनके वहाँ पे जो फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन है वो हाईएस्ट है। कितने का? 72,000 करोड़ का देखने को मिला था 2020, सॉरी हाँ 2020 के अंदर। महाराष्ट्र जो है इसमें सेकंड पर था, 69,900 करोड़ में था। फिर तमिलनाडु और फिर नेशनली अगर हम देखते हैं ग्रॉस फिक्स कैपिटल तो ये डिक्लाइन देखने को मिला है एफ वाई ट्वेंटी वन में, ठीक है। लेकिन धीमे धीमे ये क्या हो रहा है, रिकवर हो रहा है। तो अब आप लोग सोचोगे, तुम लोग मोदी जी को लेके लड़ाई मत करना, ठीक है, बहुत लड़ाइयाँ होती हैं मोदी जी के नाम से, ये सब काम हमें नहीं करना है, हम लोगों को एकता बनाए रखनी है। ओके चलो अभी भाई देखो, तुम लोगों को हो सकता है किसी को लगता हो कि बहुत ज़्यादा ये तो हाई लेवल हो रहा है, कुछ हाई लेवल नहीं हो रहा है। अगर आप लोगों को कुछ नहीं भी समझ आया ना तो कुछ देर के बाद में आप लोग वापस आना, सेशन देखना एक बारी और, और आपको खुद ही समझ आ जाएगी हर एक पॉइंट, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि बहुत हाई लेवल हो रहा है, क्योंकि कुछ भी हाई लेवल नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो ठीक है, तो वही चीज़ लिखा हुआ है। अब अगर मैं आपसे कहती हूँ कि ये आप लोगों का क्या होता है gross capital fixed, gross fix capital formation, तो ये थोड़ा सा मतलब आप लोगों को हो सकता है ऊपर ऊपर से उड़े, समझाऊंगी मैं आप लोगों को आगे आने वाले सेशंस में, क्योंकि आपको ये अक्सर दिखेगा। जीएफसीएफ का एग्जाम में आपसे फुल फॉर्म सीधा पूछ सकता है, एक नंबर ला सकता है आपके लिए। जीएफसीएफ क्या होता है, यहाँ पे जो आपके प्रोड्यूसर्स इन्वेस्टमेंट्स जो होते हैं ये सब लिया जाता है, और इससे जो भी डिस्पोजल है उसको आप लोग माइनस कर देते हो, ठीक है। तो सीधा मैं आपसे कहूंगी इन्वेस्टमेंट वगैरह में से डिस्पोजल को माइनस कर दो किसी भी फिक्स्ड एसेट्स का, ये आप लोगों का ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन होता है, ठीक है। लेकिन अभी मैं इसमें बहुत नहीं जा रही हूँ क्योंकि 10 बजे से भी मेरी एक क्लास है और 9 ऑलरेडी बज चुके हैं, हमारी एक दो न्यूज़ है जो हमें कवर करनी है, ठीक है। फटाफट देखो, आरबीआई ने कहा है एचडीएफसी और कनारा बैंक को कि ये चाहें तो अपना एक स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट खोल सकते हैं ताकि रुपी में ट्रेड किया जा सके रशिया के साथ, ठीक है। अब जरा ध्यान दो सभी लोग, वोस्त्रो अकाउंट मैंने आपको बहुत बार बता रखा है, मैंने आपसे कहा था एक गाना याद रखे रहिएगा, हमारा अकाउंट आपके पास है। सिमिलरली आपका अकाउंट हमारे पास है। पहला लाइन किसको दिखाता है? नॉस्ट्रो। दूसरा किसको दिखाता है? वॉस्ट्रो। वॉस्ट्रो में हम क्या करते हैं कि हमारे देश का कोई बैंक होता है, हमारा एक डोमेस्टिक बैंक होता है, ठीक है, ये जाता है और अकाउंट ओपन करता है इन फॉरेन बैंक्स। अब आप सोचो कि जैसे हम अपने अकाउंट्स ओपन कर रहे हैं, मेरा सेविंग अकाउंट या कोई भी अकाउंट मैं किसी और बैंक में जाकर के ओपन कर रही हूँ, ठीक है, लेकिन अगर मेरी जगह खुद एसबीआई ही अपना अकाउंट दूसरे बैंक में कर रहा है, यानी कि मान लो जैसे ये एसबीआई है, एसबीआई ने अपना एक अकाउंट बैंक ऑफ अमेरिका में जाकर खोला, मैंने नहीं खोला, एसबीआई खुद जाके बैंक ऑफ अमेरिका में खोला ताकि अमेरिका में जो एसबीआई की क्लाइंट्स हैं एसबीआई उन्हें वहां पर कुछ सुविधा दे सके, तो ये हम वॉस्त्रो कहेंगे। सिमिलरली मान लो बैंक ऑफ अमेरिका आ गया और भारत में आकर के एसबीआई के अंदर एक अकाउंट खोला, ये बैंक ने अपना दूसरे बैंक के अंदर अकाउंट खोला ताकि इनके वहां पे जो कस्टमर्स हैं भारत में अमेरिकन उन्हें ये कुछ सुविधा दे सके, तो इसे हम नॉस्ट्रो कहते हैं। फिलहाल में हम किसकी बात कर रहे हैं? वॉस्ट्रो की, यानी भारतीय बैंक्स हैं वो अपना अकाउंट क्या कर रहे हैं, अपना अकाउंट जाकर के दूसरे देश के बैंक में खोल रहे हैं। तो देखो खबर क्या है, आरबीआई ने एचडीएफसी और केनरा बैंक को कहा है कि आप लोग स्पेशल वॉस्ट्रो अकाउंट जो है खोल सकते हो ताकि आप लोग रुपी में ट्रेड कर सको रशिया के साथ। अब रुपी में ट्रेड करने से यही फायदा है कि हमारे ऊपर जो प्रेशर रहता है डॉलर डॉलर का वो उतना नहीं होगा और हम लोग जो चीज़ें आसानी से मिल सकते हैं उसे आसानी से खरीद सकते हैं। रुपी की वैल्यू डिप्रिसिएशन एंड एवरीथिंग वो थोड़ी सी कम हो जाएगी हमारे ऊपर। ओके, देखो आरबीआई ने अभी अभी अलाउ किया एचडीएफसी और केनरा को कि आप लोग एक स्पेशल वॉस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हो ताकि आप रशिया के साथ रुपी में ट्रेड कर सको। वॉस्ट्रो अकाउंट्स वो होते हैं जब एक बैंक अपना अकाउंट दूसरे बैंक में खोल लेता है। The move to open the special vostro account clears the deck for settlement of payments in rupee for India Russia trade. ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Earlier the government had opened 9 special vostro account with 2 Indian banks after permission from RBI, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, to facilitate overseas trade in Indian rupee. Sberbank and VTB Bank, the largest and second largest bank of Russia respectively. तो इसमें इसमें अकाउंट खोले गए थे, वो आप लोग देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट देख लो भाई, इंडिया और ईयू ने मिलकर के एक पैक्ट साइन किया है क्लाइमेट क्वांटम टेक के ऊपर, ठीक है। क्या खबर है? इंडिया और यूरोपियन यूनियन इन्होंने मिलकर के साइनिंग की है एक एग्रीमेंट की, ताकि मिलके कोऑपरेट करेंगे किसमें किसमें, क्लाइमेट मॉडलिंग में और क्वांटम टेक्नोलॉजीज में, जिससे कि ट्रेड और टेक्नोलॉजी दोनों को ही बेहतर की जाएगी अपने अपने देश में। अब देखो, the intent of cooperation on high performance computing, weather extreme and climate modeling on quantum technology was signed by India's Ministry of Electronics and uh, IT and the European Commission's Directorate General for Communication Network. तो इन लोगों ने मिलकर के इसकी साइनिंग की है। अब इससे।
अब इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा क्या ये होगा कि इन दोनों कंट्रीज़ की आपस में जो भी एक्सपर्टीज़ है, यानी कि इंडिया जैसे हो गया तो क्लाइमेट मॉडलिंग में या क्वांटम टेक्नोलॉजी में सिमिलरली यूके, तो इन दोनों की आपस में जो भी एक्सपर्टीज़ है वो एक दूसरे से शेयर करेंगे और एक एक दूसरे की कंट्री को हेल्प करेंगे इस पर्टिकुलर फील्ड में डेवलप करने के लिए, ठीक है। अब जो एग्रीमेंट है, बाकी बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि commitments by both side for deepening technological cooperation, agreement aims to facilitate collaboration on high performance computing application, ये सारी चीज़ें आप लोग देख लेना। अभी हम लोग फिर नेक्स्ट पर चलते हैं। आज तो बहुत ही ज़्यादा टाइम हो गया। कतर विश्व का सबसे लंबा गैस सप्लाई की डील साइन किया है चाइना के साथ। अभी बहुत फायदा है कतर वगैरह को। ये जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है ना, यूरोपियन देश जो हैं ये पलट रहे हैं अपने जगह से, ये बहुत बड़ा फायदा देने वाली है बहुत सारी कंट्रीज को। अभी आप लोग थोड़ा देख लो, कल हम लोग इसे काफ़ी डीप में डिस्कस करेंगे बिकॉज अभी नेक्स्ट क्लास भी है मेरी। देखो दोस्तों दस बजे सब लोग आ जाना, ठीक है। यहाँ पे हम लोग टॉप फिफ्टी current affairs डिस्कस करने वाले हैं, तो अभी ठीक थोड़ी ही देर के बाद दूसरी क्लास हो जाएगी दस बजे, सब लोग आ जाना, किसी को गायब नहीं होना है, ठीक है। चलो खैर देख लेते हैं, बातें कर लेते हैं। कतर एनर्जी ये संस्था है, इन्होंने बताया है कि इन्होंने सत्ताईस साल का नेचुरल गैस सप्लाई ये डील साइन किया है चाइना के साथ, और ये कहा है कि ये अभी तक का सबसे लंबा डील है जो देखने को मिला है। जो स्टेट एनर्जी कंपनी है ये चार million ton liquefied natural gas annually भेजेगी अपनी नॉर्थ फील्ड ईस्ट प्रोजेक्ट से चाइना पेट्रोलियम और केमिकल कोऑपरेशन को, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग कि जो एशियन कंट्रीज जो कि लीड की जा रही है चाइना, जापान और साउथ कोरिया के द्वारा, कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ी मार्केट है कतर की गैस एनर्जी सप्लाईज के लिए। नॉर्थ फील्ड जो है ये सेंटर है कतर की expansion of its liquefied natural gas production. अगर हम बात करें चाइना, ये पहली ऐसी कंट्री है जिन्होंने एक डील कर लिया है north east north field east से, ठीक है। तो अभी बहुत सारे फ़ायदे देखने को मिल रहे हैं बाकी कंट्रीज़ को, जैसे रशिया जो है, रशिया जब भी इन लोगों का अपना ये आपस का डील खत्म हुआ, यूरोपियन कंट्रीज़ को नहीं देंगे एज सच, मतलब सप्लाई नहीं करेंगे अब नेचुरल गैसेज और पेट्रोलियम वगैरह, क्रूड ऑयल, तो ये इंडिया की तरफ डाइवर्ट हो गई। तो ये काफ़ी सारा डाइवर्जन देखने को मिला है because of Russia Ukraine conflict. उसमें डाइवर्जन नहीं कहोगे, लेकिन एक नया मार्केट बन गया है कतर के लिए। चाइना के साथ में इन्होंने सत्ताईस साल लंबी एक गैस सप्लाई डील कर ली। अब इनकी कौन सी एजेंसी है किसको जो है अपने एंड से ट्रांसफर कर रही है या सप्लाई करेगी नेचुरल गैस, वो आप लोग देख लेना। एक और बात, जो हमारा कल का सेशन होगा उसमें हम लोग इससे रिलेटेड कुछ बातों को डिस्कस करेंगे। एंड डू नॉट वरी, मुझे अभी तक याद है कि मुझे आप लोगों के साथ पैसा रूल भी डिस्कस करना है, बिकॉज ये थोड़ा इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा था। हालांकि ये यूपीएससी पर्पज से इंपॉर्टेंट है, बट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चंस क्या क्या थे।
कौन सी कंट्री ने चेयरमैनशिप ली है जीपीएआई की? France, Canada, India, Japan, South Korea. इनमें से कलेक्ट किसे इलेक्ट किया गया है International Committee for Weight and Measures में? Venugopal Achanta, Hari Om Yadav, R K Garg, S Velmurugan या none of the above. Areez Khambatta ji किस क्षेत्र से जुड़े हैं? Politician, businessman, sports person, singer, actor. किससे, किसने ATP final men single tennis title जीता है? Novak जोकोविक, Casper Ruud, Roger Federer, Rajeev Ram या जो सैलिसबरी। यूनियन गवर्नमेंट के मुताबिक जो नंबर ऑफ बेनिफिशियरी फार्मर्स हैं पीएम किसान के अंदर, वो उन्होंने कितना करोड़ मार्क क्रॉस किया है? 5, 8, 10, 12, 15। कौन सा नया फंड है जिसे अनाउंस किया गया था COP 27 Sharm el Sheikh Egypt में? Loss and damage, coastal rehabilitation, GHG stock fund, pay for emission, none of the above. As per RBI's latest handbook of stats on Indian state, which state had highest daily wage rate for a worker in FY22? Kerala, Tamil Nadu, Gujarat, Maharashtra or none. Which two banks are allowed to open a special Vostro account for trade in rupee with Russia by RBI? HDFC, ICICI, ICICI Canara, HDFC Canara, Axis ICICI, none of the above. Recently, India and WHO have signed intent of cooperation on high performance computing, weather extreme and climate modeling and quant- quantum technology. G7, ASEAN, OECD, EU, none. Which country signed world's longest gas supply deal with China? Iran, Russia, Qatar, Saudi Arabia और Iraq. चलो भाई, तो ये हमारी आज की क्लास थी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में फीडबैक दे दीजिएगा। जो भी थोड़ी इधर उधर हुई है शुरुआत में, उसके लिए मुझे माफ़ करिएगा। अभी 10 बजे से फिर हमारी एमसीक्यूज़ की क्लास होगी, जहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन आंसर हम करेंगे। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अंजलि की बात सुनो और उनको आप लोग असिस्ट करो, ठीक है। Thank you people, have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat, God bless you, love you, bye.